नमस्कार दोस्तों, Target High सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट से परमानेंट भर्ती विज्ञापन आ चुका है। आईसीएमआर के द्वारा दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। परमानेंट ये जॉब रहने वाली है दोस्तों। इसमें आपको परमानेंट पोस्टिंग दी जाएगी और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आप दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन हो पाएंगे और इजी तरीके से ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आपको lab technician का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क करें। टोटल आपको तीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, उसके लिए मात्र आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा। ये क्वेश्चन पेपर दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों पेपर आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपको चाहिए तो व्हाट्सएप पे संपर्क करें। हमारा WhatsApp number double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे दोस्तों आप हमें संपर्क कर सकते हैं। ये नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों देख सकते हैं आईसीएमआर के द्वारा जारी हुआ है। National Institute of Research in Tribal Health Jabalpur से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। देख सकते हैं आप, application are invited for the following regular post. Regular post ये रहने वाला है, परमानेंट आपको इसमें पोस्टिंग दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो पहला जो पोस्ट है दोस्तों वो Technical Assistant के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट ट्वेंटी थ्री, इसमें टोटल पोस्ट शामिल है। बात करें टेक्नीशियन के लिए तो टेक्नीशियन में सत्रह टोटल पोस्ट शामिल है। और लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए दोस्तों बारह टोटल इसमें पोस्ट शामिल कर लिए गए हैं। तीन अलग अलग पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है जिसमें बावन टोटल पोस्ट शामिल है और कैटेगरी वाइज भी आपको बताया जा रहा है। ये पीडीएफ आप इजी तरीके से हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर पाएंगे और ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों सैलरी पैकेज की। तो Technical Assistant के लिए आपको लेवल सिक्स का सैलरी मिलने वाला है जिसमें पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। और टेक्नीशियन के लिए दोस्तों आपको उन्नीस हज़ार से तिरसठ हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। और lab attendant के लिए आपको सैलरी लेवल ए का मिलने वाला है जिसमें अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार रुपये आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई आपको ऑनलाइन के माध्यम से करना होगा। देख सकते हैं इसमें the start and last date of submission of application, online application आपको इसमें फिल करना होगा। दस सात दो हज़ार तेईस से इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है और इसका लास्ट डेट जो है दस आठ दो हज़ार तेईस, दस अगस्त तक दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना होगा। दोस्तों इसमें हम देख लेते हैं आपके इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा है, एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। तो पहला जो पोस्ट है वो Technical Assistant के लिए रहने वाला है, ग्रुप बी का ये पोस्ट रहने वाला है। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो देख सकते हैं बारह टोटल पोस्ट है। और क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपसे फर्स्ट क्लास थ्री इयर्स का बैचलर डिग्री मांग रहा है, बायोलॉजी सब्जेक्ट के साथ, साइंस सब्जेक्ट के साथ आपके पास ये डिग्री होना चाहिए, या फिर आपके पास जियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री से भी ये डिग्री है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और जो कैंडिडेट बायोटेक्नोलॉजी वाले हैं वो भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। एज लिमिट में दोस्तों थर्टी इयर्स इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है, साथ में आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं, ये भी Technical Assistant के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट सात है। इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन है वो bachelor degree in social science वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। एंथ्रोपोलॉजी से आपके पास ये डिग्री होना चाहिए, या इकोनॉमिक पॉपुलेशन स्टडी या सोशियोलॉजी से अगर आपके पास दोस्तों ये डिग्री डिप्लोमा है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों Technical Assistant के लिए एक और पोस्ट है जिसमें bachelor degree three years computer science वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। अगर आपके पास फर्स्ट क्लास का थ्री इयर्स का डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस में है तो दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। सैलरी आपको इसमें पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। Technical Assistant में दोस्तों जनरल कैंडिडेट के लिए एक और पोस्ट शामिल है जिसमें आपसे फर्स्ट क्लास थ्री इयर्स का बैचलर डिग्री मांगा जा रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में अगर आपके पास दोस्तों ये डिग्री है इंजीनियरिंग का तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपके पास अगर डिप्लोमा भी है सेम फील्ड में तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो भी Technical Assistant के लिए ही रहने वाला है। इसमें आपसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का कोर्स मांगा जा रहा है। थ्री इयर्स का अगर आपके पास डिग्री है या डिप्लोमा है तब भी दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपके पास इलेक्ट्रिकल का इंजीनियरिंग का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। बात करें दोस्तों Technical Assistant में सिविल वाले कैंडिडेट के लिए सिविल इंजीनियरिंग में आपसे क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, तो दोस्तों आपके पास सेम फील्ड में डिग्री या फिर दोस्तों आपके पास डिप्लोमा है सेम फील्ड में सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। सैलरी आपको सेम मिलने वाली है पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार रुपये। और इसमें आपका जो एज लिमिट है थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। नेक्स्ट पोस्ट देख लेते हैं तो दोस्तों टेक्नीशियन के लिए रहने वाला है। इसमें टोटल पंद्रह पोस्ट शामिल है और देख सकते हैं जनरल के लिए नौ है, एससी के लिए दो, ओबीसी के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए दो पोस्ट है। और पे लेवल आपका उन्नीस हज़ार से तिरसठ हज़ार रुपये रहने वाला है। क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ, साथ में आपके पास ट्वेल्थ में फिफ्टी फाइव मार्क होना ज़रूरी है और आपके पास वन ईयर का डिप्लोमा या फिर दोस्तों आपके पास डिग्री है डीएमएलटी या बीएमएलटी का कोर्स आप कंप्लीट किए हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपका जो एज लिमिट है 28 इयर्स इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। साथ में S T S C O B C candidate को एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। और सैलरी देख सकते हैं उन्नीस हज़ार से तिरसठ हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। टेक्नीशियन के लिए दोस्तों दो पोस्ट और शामिल है। इसमें कंप्यूटर साइंस वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। आपके पास कंप्यूटर साइंस में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। और नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो भी Lab Attendant के लिए रहने वाला है। ग्रुप सी का ये पोस्ट रहेगा और दस टोटल इसमें पोस्ट शामिल है। जनरल के लिए चार है, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए दो पोस्ट शामिल है। लेवल दोस्तों एक का आपको इसमें सैलरी दी जाएगी अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी। इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन में टेंथ पास फिफ्टी मार्क के साथ होना चाहिए। साथ में आपके पास वन ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। किसी भी अप्रूव रजिस्टर्ड लेबोरेटरी में आपके पास ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। अठारह से पच्चीस वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों अटेंडेंट के लिए एक और पोस्ट शामिल है जिसमें टेक्निकल वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। इसमें आपसे क्वालिफिकेशन में टेंथ पास मांग रहा है। साथ में आपके पास आईटीआई का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। एयर कंडीशन रेफ्रिजरेटर या एयर कंडीशनिंग में दोस्तों आपके पास ये डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। अठारह से पच्चीस वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों बात करें आवेदन करने के लिए तो आवेदन आपको ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot N I R T H dot R E S. इसी वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको आवेदन करना होगा। इसके लिए आपको समय बताया जा रहा है दस सात दो हज़ार तेईस से दस आठ तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा। और दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपये इसमें फ़ीस रखा गया है और एस टी एस सी वाले कैंडिडेट के लिए इसमें फ़ीस नहीं लगने वाला है। केवल जनरल और ओबीसी कैंडिडेट को ही इसमें फ़ीस पे करना होगा। बात करें दोस्तों आपको इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है तो सिलेक्शन दोस्तों रिटन एग्ज़ाम के माध्यम से होगा। आपका सीबीटी के माध्यम से इसमें एग्ज़ाम होगा। इसी के माध्यम से आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। इसमें देख सकते हैं आप सिलेक्शन प्रोसेस में this selection for the post of technical assistant technician first and laboratory attendant will be through by CBT. Computer based test होगा दोस्तों, इसके माध्यम से आपका इसमें सिलेक्शन होगा। और final merit list shall be prepare out of hundred mark, ninety five mark for CBT written exam और फाइव मार्क जो रहेगा आपका एक्सपीरियंस बेस आपको इसमें दिया जाएगा। अगर आपके पास दोस्तों एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, आप कहीं वर्क किए हैं तो आप उसको अटैच ज़रूर करिएगा, उसके माध्यम से आपको फाइव मार्क दिया जाएगा। और दोस्तों ये जो एग्ज़ाम होगा वो निगेटिव मार्क का रहने वाला है। देख सकते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव का आपका निगेटिव मार्क रहेगा। वन करेक्ट आंसर का आपको वन नंबर दिया जाएगा और अगर आपका कोई आंसर रॉन्ग होता है तो उसके लिए आपसे 0.25 मार्क का माइनस किया जाएगा। और दोस्तों इसका सिलेबस भी हम आपको बता देंगे, जैसे ही इसका सिलेबस आएगा हम आपको सिलेबस आपके साथ शेयर कर देंगे। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। Thank you.